मगरमच्छ के अलावा डायनासोर्स के युग के बाद अगर किसी प्रीहिस्टोरिक रेप्टाइल ने विशाल आकार हासिल किया है तो वो है Melania, जो पृथ्वी पर अब तक पाए जाने वाला सबसे बड़ा मॉनिटर लिजार्ड था। वैसे तो हजारों साल पहले ही यह जायंट लिजार्ड पृथ्वी से विलुप्त हो चुका है, लेकिन आज भी ऑस्ट्रेलिया के अनछुए इलाकों में इसके होने के दावा किया जाता है। सो हेलो दोस्तों, the incredible tube पर आपका स्वागत है। आज इस वीडियो में हम prehistoric giant lizard Megalania के बारे में डिस्कस करेंगे। सो पूरी जानकारी के लिए वीडियो में अंत तक बने रहिए और ऐसे ही नॉलेजेबल वीडियोस के लिए चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए। Melania एक विशाल मॉनिटर लिजार्ड था जो लगभग 1.5 मिलियन से 40,000 वर्ष पहले प्लेस्टोसीन युग के दौरान ऑस्ट्रेलिया में निवास करता था। यह पृथ्वी पर पाए जाने वाला अब तक का सबसे बड़ा टेरेस्ट्रियल मॉनिटर लिजार्ड है, जिसकी लंबाई 6 मीटर या उससे अधिक और वजन 4000 पाउंड तक हुआ करता था। यह अपने निकटतम जीवित रिश्तेदार कोमोडो ड्रैगन से भी साइज में बहुत बड़ा था। Melania के आधुनिक मॉनिटर छिपकलियों से गहरा संबंध है, जैसे कि कोमोडो ड्रैगन। हालांकि यह आधुनिक छिपकलियां काफ़ी छोटी है, लेकिन वे अपने प्राचीन रिश्तेदार के साथ सामान्य विशेषताएं और व्यवहार साझा करती है। अपने हैबिटेट में एक शीर्ष शिकारी के रूप में Melania संभवतः बड़े स्तनधारियों और अन्य सरीसृपों सहित विभिन्न प्रकार के जानवरों का शिकार करता था। इसका आकार और शक्तिशाली जबड़े इसे एक बेरहम और भयानक शिकारी बनाते थे। Melania पूरे ऑस्ट्रेलिया में जंगलों और घास के मैदानों से लेकर वर्षावनों तक विभिन्न प्रकार के वातावरणों में बसा हुआ था। जीवाश्मों के अध्ययन से पता चलता है कि पूरे महाद्वीप में इसका डोमिनेंस था। Melania के विलुप्त होने के बाद भी ऑस्ट्रेलिया के कुछ इलाकों में इसे आज भी देखे जाने के दावा किया जाता है। ऐसे बहुत सारे कहानियां बताते हैं कि कैसे 1890 में ऑस्ट्रेलियाई शहर यूरिया को एक विशाल छिपकली ने आतंकित कर दिया था। यह कहानी एक 30 फुट के सरीसृप द्वारा खेतों पर हमला करने और पशुओं को मारने के बारे में बताती है। Melania के पास एक मजबूत शरीर, मजबूत और तेज पंजे थे। इसकी खोपड़ी लंबी थी और इसके जबड़े नुकीले दांतों से सुसज्जित थे, जिनका उपयोग यह संभवतः अपने शिकार को पकड़ने और चीरने के लिए इस्तेमाल किया करता था। हालांकि Melania का सटीक आहार पूरी तरह से समझा नहीं गया है, लेकिन माना जाता है कि ये एक मांसाहारी था जो बड़े शाकाहारी मार्सुपियल्स, अन्य सरीसृपों और संभवतः केरियन जैसे जानवरों को खाता था। इंसानों और Melania के बीच शुरुआती मुठभेड़ काफ़ी भयानक रही होगी। प्रागैतिहासिक केव आर्ट्स में एक विशालकाय सरीसृप को दर्शाया गया है जो मनुष्यों से बहुत बड़ा है, और कुछ सरीसृपों की कहानियाँ को ऐसे दर्शाया गया है कि जो अपने साथ आग और विनाश लाते हैं। इनमें से कई केव आर्ट्स 10,000 वर्ष से भी कम पुराने माने जाते हैं।
Megalania के विलुप्त होने के सटीक कारण अभी तक अनसॉल्व्ड है। इसे संभवतः जलवायु में बदलाव, अन्य शिकारियों के साथ कंपटीशन या अपने शिकार की आबादी में बदलाव का सामना करना पड़ा होगा। मनुष्यों के आगमन और संभवतः अत्यधिक शिकार ने भी इसमें बड़ी भूमिका निभाई होगी। आशा करते हैं कि आपको ये वीडियो इन्फॉर्मेटिव और नॉलेजेबल लगी होगी। सो ऐसे ही वीडियोस के लिए चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए। मिलते हैं एक और रोमांचकारी वीडियो में। Thanks for watching.